रादस्तान में बढ़ता कुरोना कक है, रादस्तान में कुरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर 1431 हो गई, आपको बतादे प्रुदेश के 26 जिलों में कुरोना का दारा बढ़ चुका है राज़सान में आज कुल 80 नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए जोदपुर जिले से 30, भरतपुर से 17, नागोर से 12 और राज़धानी ज्वैपुर से 7 मामले इसके अलावा सवाई मादोपुर से 4 पहली बार बिकानेर, कोटा और ज्वालवाट से 2-2 कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए इसके अलावा भीलवाडा, जैसल मेर, जुझनू और हनुमानगड में भी एक-एक कोरोना पॉजिटिव मरीज पाया गया बासवाडा जिले में 7, नागोर में 43, जुझनू में 37 और बिकानेर में 37 कोरोना के मरीज पाय गये जैसल मेर जिले में 32, भीलवाडा में 29, जहलावार में 20, अजमेर जिले में 18, साथी में चूरू में 14 कोरोना के पॉजिटिव मरीज पाय गये इसके अलावा दोसा में 13 और अलवर में भी 7 कोरोना के पॉजिटिव मरीज जुंगरपुर में 5, उदैपुर में 4, सवाई माधुपुर में आज पहली बार कोरोना के पॉजिटिव मरीज पाए गए इसके अलावा बाडमेर और धॉलपुर में के कोरोना के पॉजिटिव मरीज सामने आए आपको बता दे की इरान से लोटे यात्रियों में अब तक 60 पॉजिटिव पाए गए इतली से आए गए दो परिटक भी इसमें पॉजिटिव पाए गए राजसान में अभी तक 23 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत भी हो गई राजसानी जैपुर में 13, भीलवाडा कोट और जोदपुर में 2-2 बीकानेर, अलवार और टॉंक्स दिले में एक-एक व्यक्ति की मौत हुई और उतरप्रिदेश के भी एक नागरे की मौत प्रिदेश में हुई है इसे की साथ प्रिदेश में अब तक 205 कोरोना के पॉजिटिव मरीज ठीक हो गए है सत्यान में मरीजों को इनमें से डिस्चार्ज दिया जा चुका है जोकि एक राहत की बात है प्रिदेश में अब तक कोरोना के 54,614 सैंपल्स इकरत के गए बड़ी बात जिसमें से 43,537 सैंपल्स की रिपोर्ट नेगेटिव आई है राहत की ये बात है 6,646 सैंपल्स की रिपोर्ट आना अभी बाकी है और इसी खबर परदिक अपडेट के लिए एवन सवारता दयाल सिंग मेरे साथ में जोदपुर से इस वक्त फोल लाइन पर जोड़ चुके है दयाल क्या स्तिती है जोदपुर की जोदपुर में इस्तिती बड़ी गंबीर होती जा रही है जोदपुर अब जाजस्तान में दूसरे इस्तान पर आ चुका है दो सोग के लगबग पोजेट्व लोगों रिपोर्ट चुकी है और लोगों का इलाज MDM अस्पताल मात्मागंज अस्पताल में चल रहा है साथी एम्स जिसमें जो इरान और इरान से लाए गए है जिसके चलते हैं आज परसास मनें पूंता करती हूँ और लोगडाउन की पालना के लिए अपनी कमर कसली एर पुलिस अजिकारी मौके पे दिन बर गस्त करके लोगों को घर के अंदर रहने के लिए पुलिस ने अब इन लोगों को साथ इदायत दे दिये कि कोई घर से बाहर नहीं निकलेगा यदि जब तक मेडिकल टीम पूंत आपके घर के परिवार की जाच ना कर ले कि कोई इनमें से पोजेटिव है नहीं या है तो मुक्यमंत्र ने भी विश्य सभियान चला रखा कि पर्ति एक घर से हर घर से शेंपल लिये जाएंगे सभी की जाच की जाएगे उसी के तेट बड़ी संक्या में लोगों की यह पोजेटिव रिपोर्ट भी आ रही है और पुलीश सुपरसार्शन और शाहत विबागी टीम लगातार गर-गर जाकर शेंपलिंग लेकर और लोगों की जाच करके तो रहने से जो ग्रस्तित है उनको इलाज करवाया जा रहा है जी जी तमाम जानकारी के लिए बहुत धन्यवाद है जोदपूर से एवन सवालाता को सुन रही थे जोदपूर सिस्थिति का जायज हो गए वहीं पर जोदपूर में भी आकड़ा दोसों की संख्या को पार कर चुका है योदस्तर पर कार्य पूरे प्रुदेश भर में कोरोना को हराने के लिए जारी है और इसी खबर परादिक जानकारी के लिए सवाई मादूपूर से मेरे सयोगी लोकेश मेरे साथ में पोल लाइन पर जुड़ चुके है लोकेश सवाई मादूपूर से पहली दफ़ा यहाँ पर कोरोना के पॉजिटिव मरी सामने आए एक नहीं दो नहीं एक साथ मिचार क्या स्तिती है वहाँ पर इस वादूपूर से लोकडाउन के बाद परसासन सतक्ता बरते वे था और बावनवास के गड़ी सुमेर में भी दो लोगों का पॉजिटिव होना सामना है जिसके बाद जिला परसासन परसासनिक अधिकारी होना है परसासनिक अधिकारी होना है कि हम यहाँ पूरी तरह से मुस्तेव हैं और आगे जो जिन लोगों के संपर्क में पॉजिटिव लोग आये हैं उन्हें भी ततकाल एडमिट कर उनका भी टेस्ट करवाया जाएगा और उनको भी कॉरिंटेंट कराया जाएगा लोकिश 26 वा जिला बन गया है सवाई माधूपूर अभी तक इस चीज से अचूता था लेकिन वो कौन से कारण रहे कि इतने लॉकडाउन के बीच में फी चार संदिग्द सामने आए ये कहां से बताया जा रहे है और क्या इनकी हिस्ट्री रही क्या कोई ट्रैवल हिस्ट् लोगों का आना जाना लगातार जाहर था एक तरब प्रसासन का अधिकारियों के ना कि सभी बॉडर सीज कर दिये गए हैं लेकि बॉडर सीज करने के बादू तो इन लोगों का दूसरे जगे से यहां अचानक पुछना गुप रास्तों से पहुचना या सड़के माधियों से पहुचना यह जिला पर चासन की जो लोगडाउन की और सवाल या निशान है इस परी जी इनका किना 45 नाके जिला पुलिस द्वारा बना यहां पर बनाए गये हैं नाकों पर विचे इस बंदोबस्त के तो इस बंदोबस्त की पोल खोलता है निजर आ रहा है लोकिश क्या यह जो चार लोग है इनके जो परिचित है इनके जो परिजन है उनके अब स्क्रीनिंग कर ली जा चुकी है कितने लोगों से यह मिले क्या इनकी पॉजिटिव पाए जाने से पहले क्या इनके सैंपल ली जाने से पहले इनका क्या यहां पर रहा मिलना जुनला की मामला 4 लोगों से बताना जिला क्लेक्टर मोचे ननुमलपाडिया कहना है उसके बाद इनके परिशित परिवार जरें उनको सबी में इनके स्क्रिणीं करवाई गई है किलाल उनमें इस तरह के लक्षनी और फिर जो लगातार जिन लोगों के संपर्क में लोगा आए हैं उनको क्वारेंट करने की इस्था में लगातार जारी है और और जिस जगए ये लोग गए हैं उनकी भी इनक्वारी कर और जिला प्रसासन अगरीम कारवाई में लुटा हुआ है जी जी तमाम जानकर एक लिए बहुत धनिवाद लोकेश सवाई मादूपूर से एवन सवालाता लोकेश को सुन रहे थे आप सवाई मादूपूर वो जिला है 26 वा प्रुदेश का जहां पर आज पहली दफार कोरोना के पॉजिटिव मरीज सामने आए चार मरीज एक साथ सामने आए चुंतनी अस्ति यहां भी बन गई है युद्धिस्तर पर कारे हाला के पुरे प्रुदेश भर में अभी कोरोना से निपटने के लिए जारी है